Hello, good morning everyone. Civilstap HP Allied examination जो कि इस साल कंडक्ट किया जाने वाला है, उसके मेंस को लेके एक Crash Course लेकर आया है। ये Crash Course पहले हम लोग सोच रहे थे कि ऑनलाइन मॉडल में ही कंडक्ट करेंगे, लेकिन काफ़ी सारे बच्चे इस टाइम पे चंडीगढ़ में शिफ्ट हो गए just for the allied examination, और चार साल के बाद ये अलाइड एग्जामिनेशन जो है किया जा रहा है। तो हमें लगा कि काफ़ी सारे बच्चे इतने टाइम से जो रुका हुआ स्टूडेंट है, चाहे वो हमारा है या चाहे वो किसी और अकेडमी का है, जो सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, ऐसे बहुत सारे बच्चे, तो उनके लिए जो है हम कुछ कर सकते हैं। तो इसीलिए ये Crash Course पहली बार हम लोग ऑफलाइन मॉडल में भी कंडक्ट कर रहे हैं और लाइव ऑनलाइन जैसा हमारे बाकी क्रैश कोर्सेज भी रहते हैं उस तरीके से रहेगा। तो आज के छोटे से वीडियो में हम इस कोर्स को कैसे एग्जीक्यूट करेंगे हमारे प्रीमाइसेस के अंदर, उसके ऊपर बेसिक एक डिस्कशन रहेगा। तो ये जो Crash Course है ये 20 सितंबर से शुरू किया जाएगा। Crash Course का मतलब है कि इसमें जब डेली बेसिस पे पहले टेंटेटिवली हमने चार घंटे की क्लासेस एनविसेज करी थी, लेकिन अब इसको एक्सटेंड करके हम लोग डेली बेसिस पे पांच घंटे की क्लासेस कर रहे हैं, लिखवाया जाएगा क्लासरूम्स के अंदर, और 50 दिन की ड्यूरेशन। वैसे तो टोटल जैसे Crash Course 20 सितंबर को ये स्टार्ट हो रहा है और इसकी जो एंडिंग है वो 10 नवंबर को होगी। तो अगर वैसे देखा जाए तो इसमें टोटल जो है 50 दिन की जो है क्लासेस इसमें रहेंगी। तो इस तरह का ये Crash Course आपके लिए एग्जीक्यूट किया जाएगा। इस Crash Course में डेली बेसिस पे पांच घंटे की क्लासेस है, सुबह आठ से दस, जैसे आठ से दस जनरल स्टडीज की क्लासेस रहेंगी। क्लासेस के मोडस ऑपरेंडी को भी जान लेंगे, फिर डेली बेसिस पे हिंदी की क्लास और इंग्लिश की क्लास भी रहेगी। तो इस प्रकार का ये Crash Course है। इस Crash Course के अलग अलग फीचर्स हैं, उसको हम लोग आज डिटेल में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले इसके अंदर कंप्लीट ऑफलाइन या लाइव ऑनलाइन क्लासेस तो हैं ही, उसके साथ कॉम्प्लीमेंट्री टेस्ट सीरीज उसमें दी गई है। जो ऑफलाइन इस Crash Course को ज्वाइन करता है उसके लिए ऑफलाइन टेस्ट सीरीज का प्रोविजन है, जो ऑनलाइन इसको ज्वाइन करेगा ऑनलाइन लाइव फॉर्मेट में उसके लिए ऑनलाइन टेस्ट सीरीज का प्रोविजन भी इसके अंदर रहेगा। टेस्ट सीरीज इसमें एक्सटेंसिव है, इसकी एक अलग भी वीडियो आप हमारे यूट्यूब चैनल पे देख सकते हैं। टेस्ट सीरीज अगर किसी बच्चे को नहीं क्लासेस लेनी है और उसकी तैयारी हो रखी है तो वो केवल टेस्ट सीरीज में भी अपने आप को एनरोल कर सकता है। तो टेस्ट सीरीज अलग से भी ऑफलाइन लेनी है या ऑनलाइन लेनी है उसको अलग से भी वो फोकस कर सकते हैं। इस कोर्स के साथ ये टेस्ट सीरीज कॉम्प्लीमेंट्री रहेगी। अब इस कोर्स को जैसे 20 सितंबर को स्टार्ट होगा, मॉडर्न इंडिया से शुरू होगा, सारे ही कंपोनेंट जो मेंस में पूछे जाते हैं अलाइड एग्जामिनेशन के अंदर वो सभी पढ़ाए जाएंगे। जैसे हिस्ट्री पढ़ा जाएगा, हिमाचल की हिस्ट्री पढ़ा जाएगा, ज्योग्राफी पढ़ा जाएगा, गांधीयन थॉट पढ़ा जाएगा, इंटरनेशनल रिलेशन सोसाइटी। तो डेली बेसिस पे ये क्लासेस होंगी। क्लासेस की टाइमिंग है सुबह आठ से दस, इसके अंदर आठ से दस जीएस की क्लासेस लगेंगी। और जीएस की क्लासेस का तरीका क्या है कि क्लासरूम में नोट्स आपके बनवाए जाएंगे, साथ में कॉम्प्लीमेंट्री हम एक शब्द यूज करते हैं हैंडआउट्स, हैंडआउट्स दिए जाएंगे डेली बेसिस पे, डेट is print out. जो ऑनलाइन बच्चे हैं उनको ये पीडीएफ फॉर्मेट में डेली बेसिस पे अपलोड करके दिया जाएगा। साथ ही साथ जब आठ से दस जीएस की क्लास होगी, इसी क्लास के एंड में दो से तीन क्वेश्चन जो है प्रैक्टिस के लिए मेंस के दिए जाएंगे। अगले दिन उनका डिस्कशन होगा, ये आपको घर से लिख के लाने हैं और अगले दिन इनका डिस्कशन होगा। तो डेली बेसिस पे आंसर राइटिंग का प्रोविजन इसके अंदर हम लोगों ने डाला है। साथ ही साथ जैसे ही 10 बजे आपकी क्लास हुई, 10 से 11, साढ़े ग्यारह तक आपकी इंग्लिश की क्लास और उसके बाद आपकी साढ़े ग्यारह से एक बजे हिंदी की क्लास। तो इस तरह से ये प्रोविजन बनाया और इसमें भी यही है कि एक घंटा आपको पढ़ाया जाएगा और आधा घंटा जो है एक्स्ट्रा वहीं पे टेस्ट लिया जाएगा हिंदी और English. Focus area allied examination में, जैसे लास्ट टाइम भी जब रैंक वन आई थी यामिनी की, तो उस टाइम पे भी हम लोग केवल जो है इसी तरह के प्रोग्राम्स चलाते थे। तब हम लोग ऑफलाइन मॉडल में नहीं पढ़ा रहे थे Civilstap, ऑनलाइन ही चीजें चल रही थी, टेस्ट सीरीज भी ऑनलाइन चल रही थी और उसी के माध्यम से बहुत सारे सिलेक्शन उस साल हमारे देखने को मिले हैं। तो इसमें जो मेजर फोकस रहेगा वो रहेगा लैंग्वेजेस के ऊपर। अलाइड एग्जामिनेशन लैंग्वेज पे निकलता है और एक नहीं दोनों लैंग्वेजेस आपकी दुरुस्त होनी चाहिए। जैसे डेढ़ सौ मार्क्स की लैंग्वेजेस हैं एक लैंग्वेज और तीन सौ मार्क्स का टोटल पेपर है, तो दोनों लैंग्वेजेस में मिला के आपके दो सौ दस प्लस अगर स्कोर रहता है तो बहुत ब्राइट चांस है कि आपका पेपर क्वालिफाई होगा। तो मींस एक सौ पांच नंबर के आसपास मिनिमम आपका स्कोर रहना चाहिए, जो कि टफ स्कोर रहता है। तो हिंदी और इंग्लिश को इस स्तर पे हमने लेकर जाना है। तो हमारा तरीका क्या है, एक घंटा आपको पढ़ाया, जैसे let's example हम लोग इंग्लिश पढ़ा रहे हैं तो इडियम एंड फ्रेजेस पढ़ाया आज, तो उसके दस क्वेश्चन टेस्ट के लिए दे दिए, ऐसे ही आपको करेक्शन इनकरेक्शन सेंटेंसेस के दे दिए, ऐसे ही आपको पर्यायवाची दे दिए हिंदी के अंदर, है ना, या ऐसे ही मल्टीपल इसके अंदर जो है ऑप्शंस है। तो इस तरीके से ये पूरा कोर्स चलेगा। तो कोर्स जो है वो बीस सितंबर से स्टार्ट हो जाएगा और दस नवंबर तक चलेगा। अगर हमें लगता है कि नहीं पेपर जो है और ज्यादा एक्सटेंड हो रहा है और और आवश्यकता है इसमें एड ऑन करने की लेक्चर, तो उसको स्ट्रेच भी कर दिया जाएगा। अगर हमें लगेगा, वैसे टेंटेटिवली मेरे को ऐसा लगता है कि नवंबर लास्ट वीक में ये पेपर आएगा, लेकिन अगर मेरे को ऐसा हमें है कि अगर अच्छा पेपर थोड़ा पहले ये कंडक्ट कर रहे हैं तो हम इसके ड्यूरेशन ऑफ लेक्चर्स को और इंक्रीज करके इसको जल्दी वाइंड अप भी करेंगे। तो काफी उपयोगी Crash Course है, आपकी पूरी प्रिपरेशन को एक बार वाइंड अप कर देगा, एक बार ब्रश अप कर देगा। काफी टाइम के बाद एच अलाइड एग्जामिनेशन कंडक्ट हो रहा है, चार साल के बाद कंडक्ट हो रहा है, वैकेंसी भी अच्छी खासी है, तो मुझे लगता है कि एक विद्यार्थी को इसके लिए अच्छे से तैयारी कर लेनी चाहिए। और अगर आपके चांसेस हैं, जैसे कट ऑफ का कई सारे एनालिसिस आ रहे हैं, विशाल सर ने भी एक वीडियो बनाया था और एनालिसिस दी थी, हम उसके बाद हमने कई सारे बच्चों से इतने दौरान में, एक हफ्ते के दौरान में बहुत सारे बच्चों से बातचीत करी, अपना कुछ सैंपल सर्वे किया, उसके बेसिस पे जो मेरा पर्सनल आंकलन है, मुझे लगता है कि जिसके पिचानवे प्लस मार्क्स हैं उसको ये प्रिपरेशन कर लेनी चाहिए मेंस की। कट ऑफ को लेके मैं होपफुल हूं कि 98 प्लस माइनस टू, तो इसके आसपास कट ऑफ वेरी करेगी, 98 प्लस माइनस टू। ये वेरिएशन ऐसा है कि हमारे तो बहुत सारे स्टूडेंट हैं जिनके 110 प्लस भी बन रहे हैं, लेकिन हमें समझना पड़ेगा कितने हैं वो स्टूडेंट, 40, 50, 60। टोटल जो इस बार मेंस एग्जामिनेशन में अपीयर होंगे बच्चे वो 1200 प्लस बच्चे मेंस में एग्जामिनेशन में अपीयर होंगे। तो 1200 बच्चे तो नहीं है ना जिनके 100 प्लस आ रहे हैं। तो इसलिए मुझे लग रहा है कि कट ऑफ, क्योंकि नंबर ऑफ सीट्स बहुत ज्यादा है, कट ऑफ थोड़ी सी नीचे स्लाइड ऑफ भी होगी और पेपर आसान भी था और कठिन भी था, तो ऐसा नहीं कि किसी के बहुत, जो हमारे बेस्ट ऑफ the best बच्चे हैं उनके जाके 120 मार्क्स आए, लेकिन वो चुनिंदा ही बच्चे हैं। तो हमें समझना पड़ेगा कि कट ऑफ जो है पहले जो एक्सपेक्टेड थी कि बहुत ज्यादा ही आ रही थी, उतनी ज्यादा नहीं जा रही। तो कट ऑफ मेरे दृष्टिकोण में 98 प्लस माइनस टू रहेगी। तो जिसका 95 प्लस स्कोर है मेरी दृष्टि में उसको मेंस की तैयारी अपनी शुरू कर देनी चाहिए, राइट। तो ये कट ऑफ का आंकलन है। इसी टेस्ट सीरीज के अंदर, इसी कोर्स के अंदर जैसा कि मैंने बताया टेस्ट सीरीज भी इनकॉर्पोरेटेड है। ये टेस्ट सीरीज अदरवाइज और कोई परचेज करता है तो उसके लिए फी है, लेकिन इस कोर्स वालों के लिए कॉम्प्लीमेंट्री रहेगी। अब इस टेस्ट सीरीज के अंदर हम लोगों ने टोटल इक्कीस टेस्ट रखे हैं हर सब्जेक्ट के साथ, जैसे जनरल स्टडीज के सात टेस्ट, सात इंग्लिश के टेस्ट, सात हिंदी के टेस्ट। टेस्ट का कॉम्बिनेशन कुछ इस तरह से लिया जाएगा कि बाईस, तेईस, चौबीस लगातार, जैसा लाइट होता है ना, तीन दिन टेस्ट फिर एक ब्रेक, तीन दिन टेस्ट फिर एक ब्रेक, तो टोटल सेवन साइकिल्स आपकी चलेगी। ये सात साइकिल्स अगर कोई देता है तो उसकी वैसे ही तैयारी का लेवल बहुत अच्छा हो जाता है, आंसर राइटिंग अच्छी हो जाती है, हिंदी इंग्लिश अच्छी हो जाती है। तो इस तरह की ये टेस्ट सीरीज रहने वाली है, तो ये टेस्ट सीरीज भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं चाहे तो, राइट। चलिए, तो ये बैच बीस सितंबर से स्टार्ट होगा और इसमें लास्ट अनाउंसमेंट ये है, ये बैच की जो ऑफलाइन फी है वो है दस हजार। इसमें बच्चे लास्ट में काफी पूछते भी हैं, जो ऑफलाइन है उनकी फीस टेन थाउजेंड है, जो ऑनलाइन है उनकी फीस एट थाउजेंड है। अब इसमें जो हमारे ऑलरेडी स्टूडेंट, जो हमारे अलाइड एनटी के रिकॉर्डेड स्टूडेंट है, जो हमारे अलाइड एनटी के ऑफलाइन या लाइव स्टूडेंट है, उनके लिए बिल्कुल फ्री और कॉम्प्लीमेंट्री, क्योंकि बहुत टाइम के बाद ये पेपर आया है। इसके अलावा अगर कोई भी स्टूडेंट Civilstap से किसी भी कैपेसिटी में जुड़ा है, चाहे वो टीजीटी में था, पीजीटी में था, चाहे वो एक या वो किसी भी कैपेसिटी में एचएस के क्रैश कोर्स में है, एचएस के प्रीलिम्स के कोर्स में है, हमसे कोई किताबें मंगवाई हैं, तो ऐसा कोई भी स्टूडेंट है उसके लिए जो है ये कोर्स जो है उसके लिए ये कॉम्प्लीमेंट्री रहेगा। फिफ्टी परसेंट उसको ऑफ मिलेगा। ऑफलाइन आना है ऑफलाइन में फिफ्टी परसेंट ऑफ मिलेगा, ऑनलाइन आना है ऑनलाइन में फिफ्टी परसेंट ऑफ मिलेगा। ये पहली बार, क्योंकि हम लोग जनरली ऑफ नहीं देते हैं, ये बात आप लोगों को पता ही है कि एचएस और एनटी अलाइड के कोर्सेज में बिल्कुल हम लोग ऑफ को नहीं प्रमोट करते हैं, लेकिन क्योंकि ये पेपर चार साल के बाद आया है और हमें लगता है कि एक शायद पैसा एक ऐसा फैक्टर है जिसके से कोई बहुत अच्छी तैयारी कर सकता था वो ना रह जाए, इसलिए इसको हम जो है पहली बार ऑफ दे रहे हैं। तो फिफ्टी परसेंट ऑफ हमारे अपने स्टूडेंट्स के लिए ही ये रहेगा, राइट। तो ये क्रैश कोर्स बीस सितंबर से स्टार्ट हो जाएगा। चलिए, थैंक यू एवरीवन।